Hi friends, welcome back to your channel useful tips and tricks for home. Gudi Padwa या फिर कई सारे फेस्टिवल में महत्वपूर्ण माने जाने वाले चीनी से बने बत्ताशे या फिर बत्ताशों का हार हम कई बार बाज़ार से खरीद कर लाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम इन्हीं battase को या फिर battase ki mala को घर पर कैसे बना सकते हैं ये आज हम देखेंगे। चीनी से बने इन बताशों को कई बार बनाया जाता है छोटी सी प्लेट या फिर मोल्ड यूज करके। आज हम इन बताशों को बनाएंगे अप्पे पैन में, इसलिए यहाँ पे मैंने इस अप्पे पैन को थोड़ा सा घी अप्लाई करके रखा है। इक्वल लेंथ का धागा लेके इस धागे को हम इस तरीके से इन सर्कल्स में इक्वली अरेंज कर लेंगे कुछ इस तरीके से। आपके पास अगर अप्पे पैन या फिर कोई छोटी सी प्लेट या फिर मोल्ड वगैरह कुछ भी ना हो तो आप सिंपली प्लेट को घी लगाकर भी उसके ऊपर इस तरीके के बत्तासे बना सकते हो। तो इन बतासों को बनाने के लिए सबसे पहले गैस पे रखेंगे पैन और इसमें ऐड करेंगे आधा कप चीनी और इस चीनी में हमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है। ये चीनी पूरी तरीके से भीग जाए इतना पानी हमें ऐड करना है, ज़्यादा नहीं, जस्ट वन फोर्थ कप या फिर उससे थोड़ा कम पानी आप ऐड करें, क्योंकि हमें इसकी चाशनी बनानी है। चाशनी थोड़ी गाढ़ी ही हमें बनानी है। इस चाशनी में अगर आपको पसंद हो तो आप थोड़ी सी इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हो, या फिर आप अगर कलरफुल battase बनाना चाहते हो तो इसमें आप कोई भी फूड कलर भी ऐड कर सकते हो। ये चाशनी battase के लिए परफेक्ट है या नहीं, इसे चेक करने के लिए आप इस चाशनी के कुछ ड्रॉप्स प्लेट पर लें। ये जो ड्रॉप्स है ये एक जगह पे स्टेबल होने चाहिए, बिल्कुल भी फ्लो ही नहीं होने चाहिए। इस तरीके से ये स्टेबल हो गए हैं, इसका मतलब अब ये चाशनी बिल्कुल तैयार है। अब इसमें आप डालेंगे हाफ टी स्पून घी। घी डालते ही इसे अच्छी तरीके से मिक्स करें और इस स्टेज में हम गैस को बंद कर लेंगे। और ये जो अप्पे पैन है जिसमें हमें घी लगा के रखा है और थ्रेड को अरेंज करके रखा है, इसके ऊपर हमें इस चाशनी का लेयर ऐड करेंगे। इन बतासों को आप जो इडली कुकर में इडली के प्लेट्स मिलते हैं ना, उसके ऊपर भी बहुत ही इजीली बना सकते हो। इस लेयर को ऐड करने के बाद कुछ देर हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जस्ट कुछ ही मिनट में ये अच्छी तरीके से सेट हो जाते हैं। अब ये पूरी तरीके से सेट हो गए हैं। अब इस पैन से हम इसे सेपरेट करेंगे। इसको हमने थोड़ा सा घी लगा लिया था, इसीलिए ये बहुत ही इजीली सेपरेट भी हो जाते हैं। सो, देखा फ्रेंड्स, बहुत ही इजीली कुछ ही मिनट्स में बनने वाले ये एक जैसे और दिखने में बहुत ही सुंदर चीनी के ये battase बिल्कुल तैयार हो गए हैं। तो आप भी इसे घर पर ज़रूर बनाएं और ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। अगर आज का ये वीडियो आपको थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए और अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलिए।